नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए 30 जून 2022 से बनने वाले HARYANA CURRENT AFFAIRS से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA सरकार के द्वारा देसी कपास के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए किसानों को प्रति एकड़ कितनी राशि प्रोत्साहन के रूप में प्रदान की जाएगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका तीन हजार रुपये की राशि। HARYANA सरकार के द्वारा देसी कपास के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए किसानों को प्रति एकड़ तीन हजार रुपये की राशि प्रोत्साहन के रूप में प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA प्रदेश के द्वारा दलहनी व तिलहनी फसलों को उगाने पर किसानों को प्रति एकड़ अनुदान के रूप में कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका चार हजार रुपये की राशि, जो कि सरकार के द्वारा दलहनी व तिलहनी फसलों को बढ़ाना देने के लिए किसानों को प्रति एकड़ तीन यानी चार हजार रुपये की राशि अनुदान के रूप में प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA प्रदेश में किसानों को अमरूद के बाग लगाने पर प्रति एकड़ कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तो दोस्तों अमरूद का बाग लगाने पर सरकार के द्वारा प्रति एकड़ दस हजार पाँच सौ रुपये की राशि प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश सरकार के द्वारा धान की सीधी बिजाई करने वाले किसानों को प्रति एकड़ कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तो दोस्तों धान की जगह यानी धान की सीधी बिजाई करने वाले किसानों को प्रति एकड़ चार हजार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश सरकार के द्वारा गौशालाओं में चारा पहुंचाने वाले किसानों को प्रोत्साहित के रूप में कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तो दोस्तों प्रदेश के द्वारा गौशालाओं में चारा को पहुंचाने वाले किसानों के द्वारा प्रोत्साहित के रूप में दस हजार पाँच सौ रुपये की राशि प्रदान की जाएगी और सरकार के द्वारा यह फैसला चारे की कमी को देखते हुए लिया गया है और इसके अलावा उसे अन्य दूसरी योजना का लाभ भी प्रदान किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण संरक्षण की दृष्टिगत HARYANA में वन क्षेत्र और ग्रीन कवर को बढ़ाने के लिए 2022 में कितने हेक्टेयर क्षेत्र में पौधारोपण किया जाएगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका 2070 हेक्टेयर भूमि पर HARYANA सरकार के द्वारा 2022 में पौधारोपण किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले की रहने वाली दर्शना देसवाल के द्वारा जैवलिन थ्रो में रजत पदक जीता गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी पानीपत की रहने वाले दर्शना देसवाल के द्वारा जैवलिन थ्रो में रजत पदक जीता गया है और इस प्रतियोगिता का आयोजन गुजरात में किया गया था। पानीपत जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर उन्नीस सौ निवासी को की गई थी और ये HARYANA का एकमात्र जिला है जिसका दो बार गठन किया गया है, उन्नीस सौ निवासी में और उन्नीस सौ बानवे में। रोहतक जिले की स्थापना आपकी 1966 में की गई थी। सोनीपत की स्थापना आपकी 1972 में और करनाल की स्थापना आपकी 1966 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया महिला वेटलिफ्टिंग लीग में ज्योति यादव के द्वारा कितने भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता गया है? तो दोस्तों महिला वेटलिफ्टिंग में ज्योति यादव के द्वारा 76 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता गया है, जबकि रजत पदक तमन्ना के द्वारा और तेलंगाना की रहने वाली वी सारथी के द्वारा कांस्य पदक जीता गया है और इन्हें इनाम के रूप में स्वर्ण पदक जीतने वाले को पंद्रह हजार रुपये, रजत जीतने वाली वेटलिफ्टिंग महिला को दस हजार रुपये और कांस्य पदक जीतने वाले को आठ हजार रुपये की राशि प्रदान की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चौथे संस्करण में HARYANA के द्वारा कितने मेडल जीते गए? तो दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम्स में HARYANA के द्वारा एक सौ सैंतीस पदक जीते गए और इन एक सौ सैंतीस पदकों में से बावन पदक आपके गोल्ड मेडल, उनतालीस पदक आपके सिल्वर और 46 मेडल आपके कांस्य पदक शामिल थे, यानी ब्रॉन्ज मेडल शामिल थे। टोटल आपके एक सौ सैंतीस पदक जीते गए और HARYANA खेलो इंडिया यूथ गेम्स में पहले नंबर पर रहा है, जबकि दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर कर्नाटक राज्य रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात में हुई national junior athletics federation cup में चैंपियनशिप में HARYANA राज्य के द्वारा कितने पदक जीते गए? तो दोस्तों गुजरात में हुई national junior athletics federation cup में HARYANA राज्य के द्वारा 20 पदक जीते गए और इन 20 पदकों में से आपके 7 गोल्ड मेडल, 7 आपके सिल्वर और 6 आपके ब्रॉन्ज शामिल है। टोटल आपके 20 पदक जीते गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एएफआई राष्ट्रमंडल खेलों के लिए HARYANA के नीरज चोपड़ा सहित कितने सदस्य भारतीय एथलेटिक्स टीम में चयन हुआ है?
तो दोस्तों ए एफ आई राष्ट्रमंडल खेलों में HARYANA के नीरज चोपड़ा सहित 37 यानी सैंतीस भारतीय एथलेटिक्स का चयन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा के द्वारा पाओ नुर्मी गेम्स 2022 में कौन सा मेडल जीता गया है? तो दोस्तों नीरज चोपड़ा के द्वारा पाओ नुर्मी गेम्स में सिल्वर मेडल जीता गया है और नीरज चोपड़ा के द्वारा इस गेम्स में जैवलिन थ्रो को 89.3 मीटर फेंका गया है, जबकि टोक्यो ओलंपिक 2020 में नीरज चोपड़ा के द्वारा 87.58 मीटर जैवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल दिलाया था, लेकिन पाओ नुर्मी गेम्स में सिल्वर मेडल में इन्होंने 89.3 मीटर भाला फेंक इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैवलिन थ्रो दिवस कब मनाया जाएगा? तो दोस्तों जैवलिन थ्रो दिवस को 7 अगस्त को मनाया जाएगा, क्योंकि इस दिन नीरज चोपड़ा के द्वारा टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता था। तो इसी के उपलक्ष्य में सरकार के द्वारा 7 अगस्त को जैवलिन थ्रो दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के द्वारा 4 वर्षों के बाद कितने खिलाड़ियों को भीम अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों प्रदेश के द्वारा 4 वर्षों के बाद 52 खिलाड़ियों को भीम अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन कैंडिडेट चैंपियनशिप में HARYANA की पहलवान खिलाड़ी के द्वारा कितने पदक जीते गए हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका 11 पदक। एशियन कैंडिडेट चैंपियनशिप में HARYANA की पहलवानों के द्वारा 11 पदक जीते गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजरंग पुनिया व रवि दहिया का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों बजरंग पुनिया और रवि दहिया इन दोनों का संबंध कुश्ती से है। बजरंग पुनिया के द्वारा टोक्यो ओलंपिक 2020 में ब्रॉन्ज मेडल और रवि दहिया के द्वारा सिल्वर मेडल जीता गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के द्वारा हर खेल के परिणाम व हर खिलाड़ियों से संबंधित जानकारी लेने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों प्रदेश के द्वारा के आई वाई जी ऐप को लॉन्च किया गया है, जिससे प्रदेश के सभी खिलाड़ियों के नाम और उनसे संबंधित खेल के बारे में जानकारी प्राप्त हो सकेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का शुभंकर क्या है?
तो दोस्तों 2021 का शुभंकर था आपका धाकड़ और ये खेलो इंडिया यूथ गेम्स का चौथा संस्करण था, जिसका आयोजन HARYANA के पंचकुला जिले में 4 जून से 13 जून तक किया गया और इस चौथे संस्करण में HARYANA पहले नंबर पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ओपन मास्टर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में HARYANA के किस जिले के रहने वाली रामबाई ने 105 साल की उम्र में 100 मीटर की दौड़ को 45.40 सेकंड में पूरा किया है? तो दोस्तों ये HARYANA के चरखी दादरी की रहने वाली है, जिन्होंने 105 साल की उम्र में 100 मीटर की दौड़ को 45.40 सेकंड में पूरा किया है और इन्होंने इसमें गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA के किस जिले में पहली बार तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया? तो दोस्तों HARYANA के सोनीपत जिले में पहली बार तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया और सोनीपत जिले की स्थापना 1972 में की गई थी और सोनीपत जिले को सोने का शहर और एजुकेशन सिटी के उपनाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्मिंघम में होने वाली एशियाई कुश्ती प्रतियोगिता में HARYANA की कितनी महिला पहलवानों का चयन हुआ है? तो दोस्तों HARYANA की 5 पहलवान और एक यूपी की पहलवान महिला खिलाड़ियों का चयन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले की रहने वाली प्रियंका जुनेजा ने M S United Nation World 2022 का खिताब जीता है? तो दोस्तों प्रदेश के पानीपत जिले की रहने वाली प्रियंका जुनेजा के द्वारा M S United Nation World 2022 का खिताब जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 24वें मूक बधिर ओलंपिक में गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो दोस्तों 24वें मूक बधिर ओलंपिक में गोल्ड मेडल दीक्षा के द्वारा जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA प्रदेश के किस जिले में एथलेटिक्स व व्यायामशाला स्थापित की जाएगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी मेवात जिले में एथलेटिक्स ट्रैक व व्यायामशाला स्थापित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA प्रदेश के किस जिले में एस जी टी वीवी में बायोलॉजिकल एंड अप्लाइड science पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया है? तो दोस्तों HARYANA के गुरुग्राम जिले में बायोलॉजिकल एंड अप्लाइड science अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया है। और गुरुग्राम जिले की स्थापना एक नवंबर 1966 को की गई थी और गुरुग्राम जिले का नाम गुरु द्रोणाचार्य के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्जिंग स्टेशन किस जिले में स्थापित किया गया? तो दोस्तों यह भी आपका गुरुग्राम जिले में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा का मुख्यालय भी आपका गुरुग्राम जिले में स्थित है और इसकी स्थापना 2015 में भारत और फ्रांस के सहयोग से की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले में देश का पहला हेली हब बनाया गया है? तो दोस्तों प्रदेश के गुरुग्राम जिले में प्रदेश का पहला हेली हब बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलेनियम सिटी किस जिले को कहा जाता है? तो दोस्तों मिलेनियम सिटी गुरुग्राम जिले को कहा जाता है और अन्य इसके अलावा इसे किस उपनाम से जाना जाता है यह भी हमें कमेंट करके जरूर बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवात जिले का नाम नूह कब किया गया? तो दोस्तों मेवात जिले का नाम बदलकर नूह आपका 2016 में किया गया था। और मेवात जिले की स्थापना यानी नूह जिले की स्थापना आपकी 4 अप्रैल 2005 को की गई थी, जो कि HARYANA का बीसवां जिला बना था। चौटाला सरकार में इसका नाम गांधी जी के प्रिय नारे सत्यम मेव जयते पर सत्यमेव पुरम रखा गया था। हुड्डा सरकार के द्वारा इसका नाम 2 अक्टूबर 2005 को मेवात रखा गया, लेकिन मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर सरकार में 12 अप्रैल 2016 को इसका नाम बदलकर नूह किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोटला झील, उजीना झील, संगेल झील किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों ये तीनों जिले आपकी नूह जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA का पहला चल न्यायालय किस जिले में स्थापित किया गया? तो दोस्तों HARYANA का पहला चल न्यायालय मेवात यानी नूह जिले में स्थापित किया गया है। और इसके अलावा शेख मूसा की मजार किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों शेख मूसा की मजार भी आपके नूह जिले में स्थित है और इसका निर्माण अकबर के द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA के किस जिले में स्थित केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान के द्वारा बाजरे की दो किस्मों पर मधुमेह, मोटापा और हृदय रोगों से बचाने के लिए शोध किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी करनाल जिले में स्थित केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान के द्वारा बाजरे की दो किस्में कोदो व कुटकी, इन दो किस्मों पर मधुमेह, मोटापा व हृदय रोगों से बचाने पर शोध किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले में चक्रवती झील है? तो दोस्तों प्रदेश के करनाल जिले में चक्रवती झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन, HARYANA का पहला सैनिक स्कूल किस जिले में खोला गया? तो दोस्तों HARYANA का पहला सैनिक स्कूल कुंजपुरा जिले यानी कुंजपुरा या जो कि आपका करनाल जिले में पड़ता है, वहां पर प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल खोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कल्पना चावला का संबंध किस जिले से है? तो दोस्तों कल्पना चावला का संबंध भी करनाल जिले से है और इसका जन्म यानी कल्पना चावला का जन्म 1 जुलाई 1961 को हुआ था और इनकी मृत्यु 2003 में हुई थी, यानी 1 फरवरी 2003 को धरती पर उतरने से 16 मिनट पहले इनका यान क्या था, क्रैश कर गया था, जिससे इनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब की गई? तो दोस्तों राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान की स्थापना आपकी उन्नीस सौ उनहत्तर में करनाल जिले में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो आप सभी के लिए कृपया कमेंट करके जरूर बताएं कि HARYANA प्रदेश का पहला ट्रैफिक मुख्यालय किस जिले में खोला गया। हमारे पास फोर ऑप्शन है, सोनीपत, करनाल, पानीपत या अंबाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो कि आपको कल की वीडियो में पूछा गया था कि विश्व पर्यावरण 2022 की थीम क्या है। तो दोस्तों 2022 की थीम है आपकी केवल एक पृथ्वी, यानी इसका राइट आंसर रहेगा आपका केवल एक पृथ्वी। 2021 की थी आपकी पारिस्थितिक तंत्र की बहाली, 2020 की जैव विविधता का जश्न मनाए और 2019 की थी आपकी वायु प्रदूषण। तो फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।